Hello everyone, I welcome you all in visionlok. Today I will start a new topic, what is data, information and knowledge. यहाँ हम समझने की कोशिश करेंगे कि data kya hai, information क्या है एंड knowledge क्या है, और data, information, knowledge में डिफरेंस क्या है। इसको हम देखने की कोशिश करते हैं। स्टार्ट करते हैं data. Data kya hai? आज करंट वर्ल्ड में हम देखते हैं, जहाँ पर भी देखें data की बात होती है, इस फॉर्म में ही बात करें data, हम मोबाइल के फॉर्म में बात करते हैं, हम कंप्यूटर के फॉर्म में बात करते हैं, data जी। तो data जो वर्ड है वो हमारा ओरिजिनेट होता है फ्रॉम लैटिन लैंग्वेज। Data हम किसे कहेंगे? जो कुछ भी बुक्स में है, जो कुछ भी नंबर की फॉर्म में, सिंबल की फॉर्म में, करेक्टर की फॉर्म में, किसी भी फॉर्म में कुछ भी अवेलेबल है, बट इन डिजिटल फॉर्म। जो भी चीज़ डिजिटल फॉर्म में हमारी अवेलेबल है, चाहे वो नंबर है, सिंबल है, ऑडियो है, वीडियो है, या सेंसर से जो भी हमें data मिला है, तब क्या है? Data है। But whose meaning only become clear when they connect with context, otherwise no. हमारे पास कलेक्शन ऑफ data है, अलग-अलग नंबर हैं, अलग-अलग अल्फ़ाबेट है, उनका कोई मीनिंग नहीं है जब तक किसी कंटेक्स्ट में हम उसकी बात ना करें। हम इस चीज़ को बोलते हैं data is a unrecognised raw fact that need processing. जब उसे हम प्रोसेस करेंगे तभी वो हमारे लिए यूजफुल हो सकता है, अदरवाइज वो ह्यूमन के लिए, हमारे लिए यूजलेस ही। बुक्स में किसी भी लेटर को, किसी भी अक्षर को हम उठा के कहीं से लिखते हैं, जब तक वो एक सीक्वेंशियल फॉर्म में नहीं होगा, जब तक हम उसकी एक कंटेक्स्ट के फॉर्म में उसकी बात नहीं करेंगे, तब तक वो हमारे लिए यूजफुल नहीं है। तो वही चीज़ एक डिजिटल फॉर्म में हम बात करते हैं, that is useless to human. यहाँ पर हम बात करते हैं कि जो collection and measuring observation through sensor, sensor perceptors जो भी ऑब्जर्व करते हैं, जो भी देखते हैं, जो भी उन्हें इनपुट सिग्नल मिलते हैं, वो सब क्या करें हैं जी, data जनरेट। Data को इस बेस पर हमने दो टाइप से डिवाइड किया है। First is qualitative data, second is quantitative data. Qualitative data में हम बात करते हैं डिस्क्रिप्टिव एंड कंसेप्चुअल। मीन्स यहाँ पर एक क्वेश्चन हमारा आता है, हाउ, व्हाट।
दूसरा हम देखते हैं क्वांटिटेटिव data. क्वांटिटेटिव data वे जिसे हम काउंट कर सकते हैं, जो मेजरेबल है, जिसे मेजर कर सकते हैं, जिसको भी नंबर की फॉर्म में हम लिख सकते हैं, जैसे how much, how many. Example हमने यहाँ पर एक टोकरी रख दी, यहाँ पर अलग अलग मैंगो रखे हुए हैं हमारे। हमने देखा, हम बोल सकते हैं कि हमारे फोर मैंगो हैं या थ्री मैंगो हैं, जितने भी काउंट ऑफ मैंगो हैं। लेकिन क्वालिटेटिव में हम किसकी बात करेंगे? क्वालिटेटिव हमारा आएगा मैंगो की बात करेंगे हम कि मैंगो का कलर क्या है। हम कलर को देख सकते हैं यहाँ पर। इसके अलावा हम बात करते हैं मैंगो के टेस्ट के लिए, जो भी मैंगो का हमारा टेस्ट होगा उसके रिगार्ड हम बात, दैट इज ए क्वालिटेटिव। कि आम क्या है, मीठा है, that is a qualitative data. But हमारे पास दो आम है, तीन आम है, दो किलो आम है, तीन किलो आम है, that is a quantitative data. तो data हमारे किसी भी फॉर्म में हो सकता है, बट उसका कोई मीनिंग नहीं होता है कि हमारे अलग अलग टाइप के लेटर, नंबर वगैरह लिखे हुए हैं, इनका कोई मीनिंग हमारे यहाँ पर दिखाई नहीं देता है। इन्हें अगर मीनिंगफुल में बनाना है तो हमें क्या करना पड़ेगा? प्रोसेसिंग, हमें इसे प्रोसेस करना पड़ेगा। ये हमारा अब हम सेकंड देखते हैं information. What is information? कभी-कभी लगता है data ही information है, but is wrong. Data is different thing, information is different. Information is a set of data that is processed. जो हमने पहले data देखा था उसी data को हमने यहाँ पर प्रोसेड कर दिया किसी मीनिंगफुल वे में, अकॉर्डिंग टू गिवन रिक्वायरमेंट। जिस टाइप की हमारी रिक्वायरमेंट उसके अकॉर्डिंग हमने उस चीज़ को, data को प्रोसेस किया, तो वही set of data is called information. और information को हम यूज कर सकते हैं, it is useful to human. कोई इसका मीनिंग होगा। Information इज प्रोसीड, स्ट्रक्चर्ड और प्रेजेंटेड इज गिवन, उसका कोई ना कोई meaningful and useful to human. Information provide expertise. हमें किसी के बारे में पता था, हमारे पास ह्यूज अमाउंट में data था, अलग अलग नंबर सिंबल, हमने किसी कंटेस्ट की फॉर्म में उसकी बात की, हमने जब इस, इस, उसको कंटेस्ट की फॉर्म में कन्वर्ट किया, कोई मीनिंगफुल ऑर्डर में कन्वर्ट किया, तो मतलब क्या था, हमें उसके बारे में knowledge थी। प्रोवाइड एक्सपर्टीज अबाउट फैक्ट और पर्सन। और जो हमारे पास knowledge थी उसको, जो हमारे पास information थी, यहाँ पर जो information कलेक्ट किया हमने इसके थ्रू, जो data को प्रोसेस करके हमने उस, हमने उसे information बनाया, उसको हम इजीली दूसरे को भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, दूसरे को भी बता सकते हैं कोई हमारे पास information है। हमारे क्वेश्चन आते हैं हु, व्हेन, व्हाट, वेयर, इन सबका हम आंसर दे सकते हैं, दैट इज information, क्योंकि हमारे पास information है। और इसी कलेक्शन ऑफ information को बोला जाता है database.
जैसे हमने पहला एग्जाम्पल देखा था, ये हमारे पास अंकित, विजय, श्याम वगैरह ये लिखा हुआ है। हमने इसी को एक कंटेक्स्ट फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, हमने मंथली एक्सपेंडिचर को यहाँ उठा के रख दिया। अंकित के सामने उसका अमाउंट लिख दिया, विजय के सामने उसका, श्याम, सोहन। तो ये हमारे क्या आ गया, ये हमारा अंकित, ये ये हमारे पास कुछ पर्सन है, हमारे पास फाइव पर्सन है, उनका मंथली एक्सपेंडिचर वो एक महीने में कितना खर्चा करते हैं, तो ये हमारे पास information मिल गई। इस information को हम किसी को बता भी सकते हैं, तो इसी को बोला गया है कि इजीली ट्रांसफरेबल टू एवरीवन। अब नेक्स्ट हमारा आता है knowledge. What is knowledge? तो जो हमारे पास information मिली, हमने यहाँ पर देखा जो हमारे पास information है, हमारे पास ये information मिल गई, लेकिन हमने इसको क्या किया, हमने इसको यूजफुल ऑर्डर विद एक्सपीरियंस, हमारे पास एक्सपीरियंस, हमने लर्न किया, हमने चीज़ों को देखा है, समझा है। तब हम देख सकते हैं कि अंकित का एक्सपेंडिचर आठ हज़ार, विजय का ट्वेंटी थाउजेंड, मोहन का इलेवन थाउजेंड, श्याम का फाइव थाउजेंड। हम समझ सकते हैं कि श्याम के पास सबसे कम पैसा है। अब इसका हम दो दो कंटेस्ट निकाल सकते हैं। हमने information हमारे पास एक ही है कि श्याम का मंथली एक्सपेंडिचर फाइव थाउजेंड है, लेकिन एक पर्सन की बात करें तो एक पर्सन अपने knowledge से ये इसका कंक्लूजन निकाल सकता है कि श्याम क्या है, श्याम इज ए पुअर। क्यों? क्योंकि उसका मंथली एक्सपेंडिचर कम, बहुत कम खर्चा करता है, तो उसके पास पैसा है ही नहीं तो कहाँ से खर्चा करे। किसी दूसरे पर्सन की बात करते हैं तो दूसरे पर्सन अपने एक्सपीरियंस से इस चीज़ का मतलब निकाल सकता है कि श्याम क्या है, श्याम बहुत कंजूस है, खर्चा नहीं करता, बहुत कम मंथली उसका एक्सपेंड। किसी तीसरे पर्सन के कंटेक्स्ट में हम बात करेंगे, तीसरा पर्सन उसको अपने एक्सपीरियंस से उसका कंक्लूजन, कंक्लूजन कुछ और निकाल सकता है कि श्याम क्या करता है, श्याम बहुत ज़्यादा सेविंग करता है, इस वजह से उसका मंथली एक्सपेंडिचर बहुत ज़्यादा कम है। दूसरा हम निकाल सकते हैं विजय की ये बहुत ज़्यादा खर्चे तो twenty thousand, that is called knowledge. हमने इसको पुअर बोला एक पर्सन ने, तो हम किस क्या इसी के दूसरे पर्सन को ट्रांसफर कर सकते हैं? नॉट पॉसिबल, क्योंकि ये हमारे अकॉर्डिंग तो श्याम का जो मंथली एक्सपेंडिचर फाइव थाउजेंड था ना, हमने उसे बोला है कि श्याम फाइव थाउजेंड खर्च करता है, दैट इज information, बट हमने ये डिसाइड किया है कि that person is poor. Other person हो सकता है उसे बोले कि श्याम बहुत सेविंग, सेविंग कर सकता है, वो पुअर नहीं है, उसकी इनकम बहुत ज़्यादा है, बट वो सेविंग बहुत ज़्यादा करता है। इसको हम बोलते हैं knowledge. अब knowledge the combination of useful information, जो हमारे पास information, useful information, experience and insight that help the individual और ऑर्गेनाइजेशन, दैट इज knowledge.
तो ये जो है हमारी इवोल्यूशन, उस information को इवॉल्व करना, दैट इज knowledge. इसमें हम देखते हैं evaluate new input from it surround. हमने हमारे हमारे यहाँ पर information थी, हमने इसके बेस पर अलग अलग टाइप के इनपुट अपने जो इनपुट था उसके बेस पर अलग अलग टाइप के हमने अपने फैक्ट बना लिए कि ये पॉसिबिलिटी है। तो knowledge make it possible to make inform decision and solve problem. अब हमें यहाँ पर क्या प्रॉब्लम दिखाई दी, हम दू, एक दूसरे कंटेस्ट से हम देखें तो हम समझ सकते हैं कि हमारा यहाँ पर फाइव थाउजेंड से ट्वेंटी थाउजेंड के बीच में एक पर्सन आराम से अपने एक मंथली एक्सपेंडिचर चला सकता है। घर का खर्चा आराम से एक इतने के बीच में हम चला सकते हैं। दूसरे कंटेस्ट में हम देखेंगे तो हमें दिखाई देगी कि पाँच हज़ार से कम रुपए में कोई अपने घर का खर्चा नहीं चला सकता। क्यों? क्योंकि हमारे पास एग्जाम्पल इस चीज़। तो knowledge influence the thinking, influence करती है क्योंकि इसके पास एक्सपीरियंस है। And action of the people. Transfer of knowledge is very difficult. अगर हमें ट्रांसफर करनी है तो दूसरे पर्सन के पास जिसने इसको रिसीव किया है उसके पास लर्निंग होनी चाहिए, लर्निंग रिक्वायर्ड है उसकी। तो इसमें हम बात करते हैं वाई, इसका ही आंसर ये हमारे पास, ये हमारी अब knowledge हमारे पास दो टाइप की होती है। First is fact based knowledge, second is fact based knowledge. हमने फाइव प्लस फाइव को ऐड किया, टेन आया, दैट इज ए फैक्ट। हमारे पास सूखी लकड़ी लगी थी, रखी थी यहाँ पर, हमने उसमें आग लगा दी, ये सब जल के राख हो जाएंगे, दैट इज ए फैक्ट। तो यहाँ पर हम देखते हैं कुछ फंडामेंटल रूल्स, कुछ एक्सपेरिमेंट का जो आउटकम होगा हमारा, that is called fact based knowledge. जो अलग अलग एक्सपर्ट एक्सपर्ट उसका कंक्लूजन निकालते हैं, that is called fact based. But heuristic, heuristic हमारी आती है एक्सपीरियंस के साथ कि knowledge ऑफ गुड प्रैक्टिस, एक अजम्पशन, एक प्रिडिक्शन, प्रिडिक्ट करना कि बाहर बहुत ज़्यादा काले अंधेरे बादल हैं, क्लाउड है, तो हमें प्रिडिक्ट कर ले कि बारिश होगी, जरूरी नहीं है बारिश हो। ह्यूरिस्टिक बेस्ड अप्रोच हमने यहाँ पर अप्लाई की, that is heuristic based knowledge. यहाँ पर हम जजमेंट करते हैं, अजम्पशन लगाते हैं, ये हमारे पास आ गई ह्यूरिस्टिक बेस्ड knowledge. अब हम देखते हैं data, information, knowledge और wisdom. Data को हमने बोला गया data इज ए सिग्नल, किसी अलग अलग टाइप के सेंसर से मिला है हमें। परसेप्टर, परसेप्टर से ही हमें मिला है, कोई फैक्ट है हमारे पास। कुछ भी ऐसी चीज जो क्या है बिट में स्टोर होती है, बिट बाइट।
कोई भी ऐसी चीज़ जो बिट में स्टोर होती है, digital world, that is data. उसका मीनिंग हो या नहीं हो हमें कोई मतलब नहीं है, लेकिन information, information को बोलते हैं इट इज यूजफुल, हम यूज कर सकते हैं। जैसे हमने पता किया कि विजय का एक्सपेंस कितना है, वो स्ट्रक्चर फॉर्म में हमने उसे लगाया, ऑर्गेनाइज फॉर्म में हमने उसे लगाया, that is information. Knowledge, information का ही हम यूज करते हैं knowledge बनाने, लेकिन knowledge की रिक्वायरमेंट है हमें एक्सपीरियंस की, अवेयरनेस, कंटेक्चुअल, किसी पर्टिकुलर कंटेक्स्ट में, और जो हमारे पास information होगी उसमें हम रिलीवेंट information, जो हमारे काम की information उससे निकालेंगे, दैट इज। अब इसी चीज़ को जब हम एक्शनेबल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, हम इस चीज़ को समझते हैं और अपनी एक समझ बनाते हैं, अपना एक व्यू तैयार करते हैं। कोर्ट में हम खड़े हुए, कोर्ट में यहाँ पर दो एडवोकेट बहस कर रहे हैं, यहाँ पर एक जज बैठा हुआ है, इसने भी अपने फैक्ट दिए, इसने भी अपने फैक्ट किए। इसका जो डिसीजन होगा क्या होगा, that is depend on wisdom, क्योंकि यहाँ पर उसने अपनी अंडरस्टैंडिंग, उसके अंडरस्टैंडिंग के ऊपर डिपेंड करता है। Wisdom is a integrated intelligence and decision making process. Wisdom means, wisdom का हम मतलब समझते हैं दैट इज ए इंटेलिजेंस। अब बनता कैसे है data? Data को हमने कन्वर्ट किया, प्रोसेस किया विद कंटेक्स्ट, किसी मीनिंगफुल फॉर्म में कन्वर्ट हमने किया, ये हमारा बनता है information. और उसी information का हमने कोई मीनिंग विद एक्सपीरियंस कन्वर्ट किया, दैट knowledge coincide and become wisdom. Knowledge को ही हमने अपने इंटेलिजेंस लगाया, हमने उसमें अपने फैक्ट ऐड किए, हमने प्रीवियस एक्सपीरियंस को ऐड किया, सबको ऐड करने के बाद में बने फाइनली wisdom. तो इस चीज़ को हम समझे data, information, knowledge क्या है और इनके बीच में क्या डिफरेंस है। Thank you, thank you everyone.